हेलो, गुड इवनिंग, नमस्कार। आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आई होप आप सभी अच्छे होंगे। pronoun हमने स्टार्ट किया था, इसके अंदर हम personal pronoun और डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun, इन दोनों का हम यूज़ भी कर चुके हैं और इनको समझ चुके हैं अच्छे से कि ये आपका कहाँ पर यूज़ होगा। नेक्स्ट हमारा आ जाता है reciprocal pronoun. इसके बारे में हम जानते हैं कि reciprocal pronoun क्या होता है। देखिए, reciprocal pronoun को हम हिंदी में बोलते हैं पारस्परिक संबंधवाचक सर्वनाम। ठीक है, वे pronoun जो पारस्परिक संबंध को एक्सप्रेस करते हैं, वे pronoun जो पारस्परिक संबंध को एक्सप्रेस करते हैं उनको हम reciprocal pronoun कहते हैं। इसके अंदर हमारे दो इंपॉर्टेंट हैं आपके, each other and one another. इन दोनों को हम reciprocal pronoun कहते हैं। ठीक है, इन दोनों को हम reciprocal pronoun कहते हैं, each other and one another. जो आपस में एक दूसरे के साथ रिलेशन शो करते हैं तो उनको हम reciprocal pronoun कहते हैं। अब देखिए यूज़ कैसे होगा इसका, हमारा यूज़ कहाँ पर करेंगे, तो जो ईच अदर है, ईच अदर का प्रयोग दो व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए होता है। अगर हमारे पास दो व्यक्ति हैं, ठीक है, तो उनके लिए हमारा ईच अदर का यूज़ होगा। लेकिन जो वन अनदर होता है उसका दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए यूज़ होता है। ठीक है, दो व्यक्तियों के लिए हम ईच अदर का यूज़ करेंगे और दो से ज़्यादा अगर है तो वहाँ पर हम वन अनदर का यूज़ करेंगे। यही है आपका reciprocal pronoun के अंदर। ठीक है, तो देखिए जैसे एग्जाम्पल है, the two girls love each other. अब यहाँ पर देखिए टू गर्ल्स है, दो लड़कियाँ हैं, तो दो है तो वहाँ पर हमने क्या यूज़ कर दिया, ईच अदर। ठीक है, नेक्स्ट आपका एग्जाम्पल है we all love one another. We हमारा बहुत सारे हो गए, दो से ज़्यादा है, तो यहाँ पर आपके आई ये वन अनदर। ठीक है, बस यही है हमारा मेन जो भी है इसके अंदर। ईच अदर का हम यूज़ करेंगे दो व्यक्तियों या वस्तुओं के लिए और वन अनदर का हम यूज़ करेंगे दो से ज़्यादा के लिए। ठीक है, अब देखिए ईच अदर तथा वन अनदर का प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में नहीं होता है। ईच अदर और वन अनदर का प्रयोग सब्जेक्ट के रूप में नहीं होता। जैसे देखिए एग्जाम्पल दे रखा है, each other are ready to go there, ये हमारा रॉन्ग होगा sentence, they are ready to go there, इसको हम ऐसे बोलेंगे। One another were ready to come here, they were ready to come here. तो मेन इसकी क्या बात है कि जो ईच अदर और वन अनदर ये दोनों हमारे एज अ सब्जेक्ट यूज नहीं होंगे। ठीक है, नेक्स्ट आपका है ईच अदर तथा वन अनदर का प्रयोग वर्ब या प्रेपोजिशन के ऑब्जेक्ट के रूप में होता है। जैसे you and he help each other, अब यहाँ पे हमारी वर्ब हो गई तो इसके बाद ये हमारा ऑब्जेक्ट लग गया। ठीक है, या फिर all the members of the family quarrelled with, अब ये प्रेपोजिशन हो गई, उसके बाद हमारा उसका ऑब्जेक्ट बन गया ये। ठीक है, तो या तो वर्ब या फिर प्रेपोजिशन, इनके ऑब्जेक्ट के रूप में हमारा ईच अदर और वन अनदर का यूज़ होता है। ठीक है, अब देखिए इसकी कुछ एक एक्सरसाइज है, इसको हम करते हैं, देखते हैं कितना हमने समझा है इसको। Fill in the blanks with reciprocal pronoun. The two sister The two sisters loved dash very dearly. अब यहाँ पर टू की बात हो रही है, दो बहनें हैं, तो यहाँ पर हम किसका यूज़ करेंगे, ईच अदर का यूज़ करेंगे। The two sisters loved each other very dearly, ठीक है। नेक्स्ट है आपका लिटिल चिल्ड्रन लव डैश। अब देखिए चिल्ड्रन हमारे बहुत सारे होते हैं, दो से ज़्यादा है तो यहाँ पर आपका आएगा one another, little children love one another, ठीक है। नेक्स्ट है आपका दे चीटेड, दे आपका बहुत सारे हैं, दो से ज़्यादा हैं, तो यहाँ पर भी हमारा वन अनदर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट आपका द टू मैन हेट, अब यहाँ पर टू मैन है तो यहाँ पर आपका आएगा ईच अदर। जहाँ पर भी हमारी टू की बात हो रही है तो वहाँ पर हम ईच अदर का यूज़ करेंगे, और अगर टू से ज़्यादा है तो वहाँ पर हम सीधा सीधा वन अनदर का यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपका है रेनू, विभा, पूनम एंड प्रीति। अब देखिए दो से ज़्यादा हैं ये, हेल्प वन अनदर, तो यहाँ पर हमारा वन अनदर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है we should all love, we हमारा प्लूरल है, बहुत सारे हैं, दो से ज़्यादा हैं, तो we should love all love one another, ठीक है। नेक्स्ट हमारा आता है Distributive pronoun. नेक्स्ट हमारा है Distributive pronoun, इंपॉर्टेंट है ये। वे pronoun जो दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से एक को अलग सूचित करने के लिए प्रयुक्त होते हैं। दो या फिर दो से अधिक अधिक हमारी वस्तुएं हैं या फिर व्यक्ति हैं, उनमें से किसी एक को अगर हमें सूचित करना है तो उसके लिए हमारा Distributive pronoun का यूज़ होगा, ठीक है। तो उनको हम Distributive pronoun कहते हैं। एग्जाम्पल हमारा है ईच, आइदर, नाइदर, नन। इन्हें हमेशा सिंगुलर माना जाता है और इनके साथ जो वर्ब भी यूज़ होगी वो भी कैसी होगी, सिंगुलर वर्ब यूज़ होगी, ठीक है। तो देखिए Distributive pronoun क्या है हमारा, वे pronoun जो दो या फिर दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से एक को अलग सूचित करने के लिए यूज़ होते हैं, उनको हम Distributive pronoun कहते हैं, ठीक है। ईच, आइदर, नाइदर, नन, ये हमारे होंगे मेन, और इसके अंदर इनको हम सिंगुलर मानते हैं और जो वर्ब यूज़ होगी इनके अंदर वो भी हमारी सिंगुलर होगी, तो ये हमारे काम की बात है, ठीक है। अब देखिए इसका एग्जाम्पल है each of the boys won a prize, each of the boys. अब देखिए ईच, इसने क्या क्या, क्या कहा था ऊपर कि ईच जो है हमारा वो सिंगुलर मानेंगे उसको हम, और उसके साथ वर्ब भी कैसी यूज़ होगी, सिंगुलर यूज़ होगी। तो each of the boys won a prize, ठीक है। Either of these two pens is red, तो यहाँ पर ये हमारी सिंगुलर वर्ब हो गई। नेक्स्ट हमारा इसका आता है Distributive pronoun और डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हमारा। जैसे हमने डेमोन्स्ट्रेटिव pronoun और डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव किया था, ऐसे ही हमारा Distributive pronoun और डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव है। तो देखिए इसके अंदर क्या है हमारा Distributive pronoun में क्या होगा, each of the boys has a notebook. इसके अंदर जो हमारा ईच है उसके बाद आपका ऑफ द लगेगा, ठीक है, तो वो आपका Distributive pronoun होगा। और एडजेक्टिव कब बनेगा, अगर ईच के बाद हमारी noun आ जाए, अगर हमारा डेमोन्स्ट्रे-, Distributive pronoun के बाद अगर noun आती है तो वो आपका डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव बनेगा। जैसे each boy has a notebook, यहाँ पर बॉय आपके noun है तो ईच के बाद noun आ गई तो ये डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव होगा। यहाँ पर ईच के बाद noun नहीं आएगी इसके अंदर। इसके अंदर हमारा जो Distributive pronoun है उसके बाद हमारी noun नहीं होगी तो वो आपका distributive pronoun. Each of the boys has a notebook, neither of these two girls is active, यहाँ पर नीदर गर्ल, तो ये आपका डिस्ट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव होगा। यही हमारा डिफरेंस है इसके अंदर, ठीक है। Each of, either of, neither of के बाद हमेशा प्लूरल noun का हम यूज़ करते हैं, ठीक है, और प्लूरल noun के पहले द का यूज़ होगा। जैसे each of the boys, boys हमारी कैसी है, प्लूरल noun है, इसके पहले हमने द का यूज़ किया है, ठीक है। अब इसके आगे आते हैं हम इसके रूल्स के ऊपर। सबसे इंपॉर्टेंट है इसके रूल्स के ऊपर। देखिए ईच का हम यूज़ कहाँ पर करेंगे, दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से कोई एक या फिर हर एक। दो या दो से, इसको ध्यान से समझना, दो या दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से कोई एक होगा या फिर हर एक, ठीक है। जैसे each of the two students was honest, हर एक का मतलब है each of the two students was honest, each of the two students was honest, दोनों स्टूडेंट्स में से हर एक क्या है, ईमानदार है, तो यह हमारा सिंगुलर होगा और वर्ब भी कैसे लेगा, सिंगुलर लेगा, ठीक है। जैसे नेक्स्ट इसने कहा each of the three students was honest, अब देखिए दो से ज़्यादा है हमारा, ठीक है। Each of the three students was honest मतलब तीन स्टूडेंट्स में से हर एक ईमानदार है। तो यहाँ पर ईच का मीनिंग क्या होगा, दो या फिर दो से ज़्यादा व्यक्ति या वस्तुओं में से हर एक के लिए हम ईच का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट हमारा आता है आइदर। आइदर का यूज़ होता है दो में से कोई एक, दो हमें चीज़ें दे रखी हैं, दो चीज़ें दे रखी हैं हमें, तो उसमें से कोई एक, ठीक है। जैसे either of these two pens is red, दो पेन है हमारे पास, either of these two pens is red, इन दो में से कोई एक रेड है, तो या तो ये रेड है या तो ये रेड है, मतलब लेकिन है एक, तो either of these two pens is red, तो यहाँ पर अब ये हो गया आइदर सिंगुलर वर्ब यूज़ हो गई, दो में से कोई एक। इसके मीनिंग को हम बहुत ही अच्छे से समझेंगे क्योंकि कंफ्यूजन होता है। आइदर का मतलब होता है दो में से कोई एक और ईच का मतलब होता है दो या फिर दो से ज़्यादा में से हर एक, ठीक है। Either of these two pens is red, हम इसको ऐसे नहीं कहेंगे कि देखिए नेक्स्ट एग्जांपल दे रखा है either of these three pens is red. अब थ्री तो हमारा इसके अंदर यूज़ नहीं होगा क्योंकि आइदर सिर्फ दो के लिए यूज़ होता है, अगर दो से ज़्यादा है तो हम ईच का या फिर नन का यूज़ करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट हमारा है, इसका नोट दे रखा है इसके अंदर एक, दो या अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से कोई एक के लिए एनी और एनी वन का प्रयोग होता है। अगर दो या फिर अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से अगर हमें किसी एक को चूज़ करना है तो वहाँ पर या तो एनी का यूज़ करेंगे या फिर एनी वन का। जैसे he he has bought any any one of the four books, he has bought any any one of the four books, चार बुक्स में से कोई एक बुक उसने बॉट करी, ठीक है। नेक्स्ट हमारा इसका आता है नाइदर। अब देखिए नाइदर का मतलब होता है दो में से कोई भी नहीं, दो में से कोई भी नहीं, दो चीज़ें हैं उनमें से कोई भी नहीं। आइदर का मतलब था कि दो में से कोई एक, दो में से कोई एक, और नाइदर का मतलब है दो में से कोई भी नहीं। हमारे पास दो चीज़ें हैं तो उनमें से कोई भी नहीं, ना तो ये ना तो ये, ठीक है। तो देखिए एग्जाम्पल है neither of these two girls is active, इन दोनों गर्ल्स में से कोई भी एक्टिव नहीं है, ठीक है, मतलब कोई भी नहीं, दो गर्ल्स हैं दोनों में से कोई भी नहीं, दो में से कोई भी नहीं। नन ऑफ मतलब नाइदर का यूज़ हम नेगेटिव सेंस के लिए करते हैं और आइदर का यूज़ हम पॉजिटिव सेंस के लिए करते हैं, ठीक है। तो neither of these girls, these two girls is active, none of these two girls is active, ये हमारा गलत होगा। हमारा जो राइट है वो ये है neither of these two girls is active, ठीक है। नेक्स्ट आपका है दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से कोई भी नहीं। यहाँ पर तो दो की बात हो रही थी, अब अगर हमारी दो से ज़्यादा हैं और उनमें से कोई भी नहीं, दो से ज़्यादा हैं उनमें से कोई भी नहीं, तो हम नन का यूज़ करेंगे। जैसे एग्जाम्पल है none of the five students is laborious, none of the five students is laborious, पांचों स्टूडेंट्स में से कोई भी लेबोरियस नहीं है, ठीक है। नन का मतलब है कोई भी नहीं, दो से अधिक व्यक्तियों या वस्तुओं में से कोई भी नहीं। अब देखिए नन का हमें पता चल गया है कि जो आइदर है वो हमारा दो में से कोई एक पॉजिटिव सेंस में, ईच आपका है दो से ज़्यादा के लिए हर एक का अगर यूज़ करेंगे तो ईच होगा, ठीक है। नाइदर हमारा दो में से कोई भी नहीं नेगेटिव सेंस में, और उसके बाद आपका आता है नन, नन है दो में से, सॉरी दो से ज़्यादा जितने भी हैं उनमें से कोई भी नहीं, ठीक है। तो ये हमारे चारों बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनमें से अक्सर एरर्स पूछी जाती हैं। अब देखिए नन का हम एक एग्जांपल लेते हैं, ये ले लिया हमने, none of the five students is laborious, तो फाइव स्टूडेंट दो से ज़्यादा हैं, ठीक है, तो हम नन का यूज़ करेंगे, नाइदर का यूज़ नहीं करेंगे। अब देखिए कुछ एक और इसके दे रखे हैं एग्जाम्पल, रूल्स कुछ और दे रखे हैं इसके। Each of, either of, neither of के बाद प्लूरल noun और प्लूरल pronoun का यूज़ होगा। अगर हमें, क्योंकि आपका यूज़ ही ये ऐसे होता है each of, either of, neither of, इनके बाद आपकी प्लूरल noun आएगी और प्लूरल pronoun भी आपका प्लूरल ही होगा। जैसे each of the boys has a notebook, each of the boys has a notebook, ठीक है, each of the boy has a notebook, ये हमारा गलत। अब यहाँ पे देखिए जो noun है हमारी वो प्लूरल होगी, बॉयज़ हो गया, ठीक है, has a notebook, each of the boy नहीं होगा, ये गलत हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है यदि ईच का प्रयोग, यदि ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के लिए हो तो ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद और ऑक्सिलरी वर्ब से पहले होता है। क्योंकि मैं हमने अभी पहले इसका देखा भी था कि जो ईच हमारा है, सॉरी वो तो ईच अदर और वन अनदर का था, इसमें यदि ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के लिए हो तो ईच का प्रयोग सब्जेक्ट के बाद और ऑक्सिलरी वर्ब से पहले होता है। जैसे वी ईच हैव, वी पहले आपका सब्जेक्ट और उसके बाद अगर ऑक्सिलरी वर्ब दे रखी तो उसके पहले हमारा ईच का यूज़ होगा। We each have advised him to give up smoking, ठीक है। उसके बाद है यदि मेन वर्ब का प्रयोग सेंटेंस में हो तो ईच का प्रयोग मेन वर्ब के पहले होता है। जैसे we each tried, we each tried, tried से पहले हमारा ईच का यूज़ हो गया। Our best to win the match. Next आपका है नीदर तथा नन के बाद ऑफ प्रेपोजिशन का प्रयोग हो तथा इसके बाद प्लूरल noun का प्रयोग हो तथा प्लूरल noun के पहले न्यूमरल एडजेक्टिव का प्रयोग नहीं हो तो नीदर और नन के पहले से ही व्यक्तियों या वस्तुओं का पता चल जाता है। जैसे neither of the pens writes well, none of the pen pens writes well. इसने क्या कहा है कि नीदर और नन के बाद अगर ऑफ प्रेपोजिशन का प्रयोग हो, ये नीदर ऑफ नन ऑफ का प्रयोग हो और इसके बाद प्लूरल noun हो, जैसे ये हमारी यहाँ पर आ गई पेंस, तथा प्लूरल noun के पहले न्यूमरल एडजेक्टिव का प्रयोग नहीं हो, अगर नहीं दे रखा, जैसे neither of the two pens, neither of the five pens, इस तरीके से अगर हमारा यूज़ नहीं है तो नीदर और नन के पहले प्रयोग से ही व्यक्तियों या वस्तुओं का की संख्या का पता चल जाता है। तो neither of the pens writes well, none of the pens writes well, ये दोनों हमारे सही होंगे, ठीक है। तो ये आपके Distributive pronoun हो गया और reciprocal pronoun हो गया, ठीक है। अब जैसे Distributive pronoun का एक हम एरर लेते हैं, इसकी एरर के अंदर इसका जैसे पूछा जाता है कि none of the two sisters has paid her tuition fees, none of the two sisters have paid, देखिए यहाँ पर मैं लिख देती हूँ none of the two sister, none of the two sisters. अब देखिए यहाँ पर टू सिस्टर्स की बात हो रही है, तो टू सिस्टर्स के लिए हमने क्या किया था, अगर टू दे रखा है और नेगेटिव सेंस में है तो हम नन को नीदर से रिप्लेस करेंगे, ठीक है। अगर नन दे रखा है तो नन को नीदर से करेंगे, नन को हम इधर से नहीं करेंगे, ठीक है। अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव से ही करेंगे और पॉजिटिव है तो पॉजिटिव। जैसे ईदर है, मेन जो हमारी बात है, अगर ईच दे रखा है और हमें उसको रिप्लेस करना है तो हम आइदर से ही रिप्लेस करेंगे, ठीक है, नीदर से नहीं करेंगे। ऐसे ही अगर हमारा नन दे रखा है और उसको हमें रिप्लेस करना है तो उसको हम नीदर से ही रिप्लेस करेंगे, ठीक है। तो जो हमारा एग्जाम्पल था वो क्या था कि none of the two sisters has paid her tuition fees, none of the two sisters. अब टू सिस्टर्स हैं तो टू सिस्टर्स में हम किसका यूज़ करेंगे, नीदर। तो जो हमारा राइट सेंटेंस होगा वो क्या होगा, neither of the two sisters has paid her tuition fees, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे जो एरर्स हैं वो पूछी जाएंगी, ठीक है।
अगर फिर भी आपको कोई डाउट है इसके अंदर तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। वीडियो अच्छी लगी है तो please like share and subscribe, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching.